Welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं sabudana cutlet. ये sabudana cutlet बहुत इजी है बनाना और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है, बहुत हेल्दी होता है। इफ्तार के लिए एकदम बेस्ट है। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। चलिए हम शुरू करते हैं। ये हाफ़ कप साबूदाना है। इसे एक बर्तन में ऐड करके इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे तीन से चार बार। ये हमारा वन थर्ड कप मूंगफली दाना है। इसको रोस्ट करके और छिलके को हटा के इसका पाउडर बनाना है। हमने अच्छे से वॉश करके ऊपर से आधा इंच ऊपर हमने पानी ऐड करके इसमें और चार से पाँच घंटे के लिए इसको हमें भिगो के रख देना है। देखिए चार से पाँच घंटे के बाद अच्छे से ये फूल गया है, एकदम मैश हो रहा है। अब इसके एक बाउल में ऐड कर देंगे। अब इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये आलू है दो बड़े साइज़ का, इसको हमने अच्छे से बॉयल करके हाथों से मैश करके इसको ऐड कर दिया है। ये वही मूंगफली का दाना है, इसका हमने छिलका हटा के और अच्छे से पाउडर बना लिया था। दरदरा सा पाउडर हम बनाए थे, एकदम बारीक सा नहीं पीसे थे। हरी धनिया, एक मीडियम साइज़ का बारीक से चॉप किया हुआ प्याज, भुना कुटा धनिया, भुना कुटा ज़ीरा, वन टीस्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का powder, half teaspoon chilli flakes, one teaspoon नमक नमक आपने टेस्ट के हिसाब से, वन टीस्पून दरदरा सा हरी मिर्ची का पेस्ट, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, और भुना कुटा धनिया और भुना कुटा ज़ीरा हाफ़ हाफ़ टी स्पून। अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हाथों में ऑयल लगा के इसका कटलेट बना लेंगे हम। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी इजी रेसिपी हम लेके आते रहेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। इस तरीके से हम सारे कटलेट बना लेंगे। इतने मिक्सिंग में हमारा बारह से पंद्रह पीस कटलेट बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम आधा घंटा के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, फ्राई करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। अभी हम फ्रीज से निकाल लिए हैं, हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। ऑयल हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, इतना डालेंगे कि हमारा हाफ़ कटलेट टिप हो जाए।
देखिए कितना फटाफट से बन गया। एक मिनट के बाद हम साइड चेंज कर लेंगे। अब एक मिनट हम इस साइड भी कुक कर लेंगे। कलर भी देखिए कितना बढ़िया कलर हो गया, एकदम गोल्डन कलर हम करके इसको निकाल लेंगे। जब बनाने का दिल करे तब फट से बना लीजिए। बहुत जल्दी बन जाने वाला ये रेसिपी है और सभी को बहुत पसंद आएगा। अब हम इसको निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इसका। देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है तो खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा। इसी तरीके से हम सारे कटलेट फ्राई कर लेंगे। अब आपको सर्व करके दिखाएँगे। ग्रीन चटनी, टोमेटो केचप किसी के साथ आप सर्व करिए। देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट, ऊपर से एकदम क्रंची है। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।